अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahsan Mahmood and welcome to Zaions. Last video में हमने वीडियो और ऑडियो के टैग को स्टडी किया था। हम उसी वीडियो के सेकंड पार्ट में हैं। इस वीडियो में हम SVG और iFrame के टैग को स्टडी करेंगे। चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम अपना कोड ओपन कर लेंगे और इसे ब्राउज़र में भी ओपन कर लेंगे। यहाँ पे मैं इस फाइल को ओपन कर लूँगा और इसे ब्राउज़र में यहाँ पर ओपन कर लूँगा। यहाँ पर लास्ट टाइम हमने ये देखा था कि वीडियो हम अपने डॉक्यूमेंट में कैसे लगा सकते हैं, ऑडियो अपने डॉक्यूमेंट में कैसे लगा सकते हैं, इस वीडियो का ये थंबनेल कैसे सेट कर सकते हैं, वीडियो को ऑटो प्ले कैसे कर सकते हैं, वीडियो या ऑडियो को लूप कैसे कर सकते हैं, इन पे ये कंट्रोल्स कैसे शो कर सकते हैं। और उसके अलावा हमने सोर्स के टैग को स्टडी किया था कि वीडियो और ऑडियो के लिए हम एक से ज़्यादा सोर्सेज कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं। इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे SVG tag से। यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट टैग है वो है SVG का टैग। मैं यहाँ से हेडर को कोलैप्स कर दूंगा, इस सेक्शन को, आर्टिकल को, इसे कोलैप्स कर दूंगा और इस सेक्शन को भी कोलैप्स कर दूंगा। यहाँ पर हम एक न्यू सेक्शन इंट्रोड्यूस करवाएंगे, सेक्शन, जिसमें मैं हेडिंग दे दूंगा SVG and iframe tag. Okay, start हम करेंगे SVG से। SVG basically इसको स्टार्ट करने के लिए जो दो चीज़ें आपको समझना ज़रूरी है वो ये है कि सबसे पहले मैं आपको SVG as a tag यहाँ पर नहीं समझा रहा। मीन कि हम एक SVG जो कि एज अ टैग भी हमारे पास अवेलेबल है HTML में, हम उसको यहाँ पर स्टडी नहीं करेंगे क्योंकि वो एडवांस HTML का कॉन्सेप्ट है। SVG के साथ वेक्टर्स को बनाना, यहाँ पर एनिमेशंस और उनको कंट्रोल करना, वो एडवांस HTML का कॉन्सेप्ट है। क्योंकि अभी हम सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल्स, HTML fundamentals को स्टडी कर रहे हैं। तो मैं आपको SVG as a file यहाँ पे यूज़ करके दिखाऊंगा कि हम इसको as a image source file कैसे यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए जो दो कॉन्सेप्ट आपको समझने ज़रूरी है वो है raster image versus vector image. Raster image में जो टाइप्स आ जाती हैं, जो रास्टर इमेज की टाइप्स हैं उसमें PNG आ जाता है, JPG आ जाता है और JPEG आ जाता है, उसके अलावा भी आ जाती है। ये रास्टर इमेज होती है और मैं आपको अभी इनको और क्लियर कर दूंगा कि रास्टर इमेज से मुराद क्या है। वेक्टर इमेज वो SVG आ जाता है। इसका जो सिंपलेस्ट मैं आपको कॉन्सेप्ट दोनों का समझा सकता हूँ वो ये है कि रास्टर इमेज ये एक तो साइज में ज़्यादा होती है, ओके, अगर जितना ज़्यादा ये बड़ी इमेज होगी उतना ज़्यादा इसका साइज ज़्यादा होता जाएगा। जितनी इमेज कम होगी, एक ऐसी इमेज है जिसकी विड्थ और हाइट 100 पिक्सल है, 100 पिक्सल उसकी विड्थ है और 100 पिक्सल उसकी हाइट है, इस रास्टर इमेज का जो साइज़ होगा वो कम होगा, वो अराउंड 10 KB होगा या 15 KB या कम, कुछ केसेस में वो इवन 100 KB भी होगा। लेकिन जब जैसे ही हम इस इमेज को, जो रास्टर इमेज जब उसका विड्थ और जो हाइट 100-100 पिक्सल थी और उसका साइज़ 10 KB था, उसकी विड्थ और हाइट को 10,000 पिक्सल और हाइट को भी 10,000 पिक्सल करेंगे तो उसका जो साइज़ होगा वो MBs में चला जाएगा। अगर MBs में नहीं जाएगा तो वो 900 KB तक या 2-3 MB इस तरह इतना ज़्यादा उसका साइज़ बढ़ जाएगा। जबकि जो वेक्टर इमेज होगी, जो SVG की इमेज फाइल होगी, वो उसमें साइज़ का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। वो एक वेक्टर होता है जो कि आप जितना मर्जी उसको स्केल कर सकते हैं, विड्थ और हाइट उसकी कंट्रोल कर सकते हैं। उसके विड्थ और हाइट को चेंज करने से उसके साइज़ में, फाइल साइज़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये अकेला ही एक बहुत ही ह्यूज बेनिफिट है SVG को यूज़ करने का। मैंने यहाँ पर दो फाइल्स डाउनलोड की हुई हैं। ये दोनों फाइल का डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा ताकि आप इन दोनों फाइल को डाउनलोड कर सकें। यहाँ पे मैं इन दोनों को कॉपी करूँगा और कोर्स प्रोजेक्ट में जाकर यहाँ पर इमेजेस में इनको पेस्ट कर दूंगा। अब मैं यहाँ पे आके मैं इन दोनों इमेजेस को बस यहाँ पर इंसर्ट करूँगा ताकि हम ब्राउज़र में देख सकें कि दोनों इमेजेस कैसे हमें शो हो रही हैं। और मैं पहले आप इनको इन दोनों का साइज़ शो करवा दूंगा। जो हमारे पास PNG file है उसका साइज़ है अराउंड 13 KB और जो हमारे पास SVG file है उसका हमारे पास साइज़ है 14 KB। Okay, ये इन दोनों का फाइल साइज़ है जो कि जब हम इन दोनों को एक वेब पेज में लगाएंगे तो इतना जो इंटरनेट इस्तेमाल होगा इन दोनों फाइलों को डाउनलोड करने के लिए। यहाँ पे मैं पहले लगाऊंगा PNG file और इसके बाद मैं लगाऊंगा SVG file. PNG file यहाँ पे सोर्स का एट्रीब्यूट लगाएंगे एसेट्स के फोल्डर में, इमेजेस के फोल्डर में और यहाँ से इमेज PNG, और यहाँ पर मैं आर के टेक्स्ट में ऐड कर दूंगा PNG file. इसको एज it is copy करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पे मैं इसको चेंज कर दूंगा। सिर्फ यहाँ पर मैं प्रेस करूंगा विंडोज़ यूज़र, यहाँ पे प्रेस, यहाँ पे मुझे ऑटो कंप्लीशन नहीं मिल रही। विंडोज़ यूज़र के लिए जो शॉर्टकट की है वो है कंट्रोल प्लस स्पेस, वो प्रेस करेंगे तो यहाँ पे और जो ऑटो कंप्लीशन है वो मिलने लग पड़ेगी। जो मैक OS user है उनके लिए जो शॉर्टकट कीज है वो है ऑप्शन प्लस एस्केप, ये दबाऊंगा तो यहाँ पे मुझे जो है इसकी ऑटो कंप्लीशन वो मिलने लग पड़ेगी। यहाँ से मैं SVG file को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं SVG लिख दूंगा, सेव करूँगा और यहाँ पे आके रिफ्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं कि जो PNG file जिसका साइज़ 13 KB था वो क्योंकि उसकी जो विड्थ है वो सिर्फ 100 पिक्सल है तो वो यहाँ पे है। और वेक्टर क्योंकि इसमें विड्थ का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, ये वेक्टर ये बेसिकली अगर मैं आपको दोनों फाइलें ओपन करके दिखाता हूँ कोड में, यहाँ पे मैं आपको ये दोनों फाइलें ओपन करके दिखाता हूँ। PNG file इस तरह शो हो रही है और जब मैं SVG open करता हूँ तो वो कुछ इस तरह शो होती है। ये SVG basically एक टैग है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बता दिया, ये इमेज, ये HTML का टैग है जिसमें कि हम कोडिंग के थ्रू, इन एलिमेंट्स के थ्रू ये पूरी इमेज बना रहे होते हैं। इसलिए इसमें विड्थ का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, इसको हम जितना मर्जी स्केल अप या डाउन कर सकते हैं। अगर मैं इस इमेज को विड्थ के एट्रीब्यूट से इसका जो साइज़ है उसको 1000 पिक्सल करूँगा तो आप देखेंगे कि ये जो इमेज होगी पूरी तरह ख़राब हो जाएगी। मैं यहाँ पे विड्थ का एट्रीब्यूट दूंगा और इसको 1000 पिक्सल सेट करूँगा, रिफ्रेश करूँगा, आप देख सकते हैं कि ये इमेज पूरी तरह ख़राब हो चुकी है। ये इमेज किसी पेज में लगाने के काबिल नहीं रही। मैं इसका साइज़ थोड़ा कम कर दूंगा ताकि हम साइड बाय साइड देख सकें। इसका मैं साइज़ कर दूंगा 800 पिक्सल, सॉरी 800 पिक्सल, रिफ्रेश, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इमेज बिल्कुल ही ख़राब हो चुकी है। मैं सेम साइज वेक्टर इमेज को दूंगा यहाँ पर और आप देख सकते हैं कि ये इमेज बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई, वो बिल्कुल एग्जैक्ट उसके जो एजेस हैं वो बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहे हैं। तो ये दो ह्यूज बेनिफिट्स हैं SVG को as a image file use करने के PNG या JPG की जगह, क्योंकि एक तो आपकी परफॉर्मेंस बेहतर होगी और दूसरा आप इसको जिस भी स्केल पे चाहें सेट कर सकते हैं। मैं इसको 80 पिक्सल पे भी सेट करना चाहूँ तो परफॉर्मेंस पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि SVG का जो फाइल साइज़ है वो चेंज नहीं हुआ, वो 14 KB ही रहा है। मैं इसको 10,000 पिक्सल पे भी सेट कर दूंगा तो फाइल को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई, जैसे ये फाइल ख़राब हो गई है। अगर मैं इसको 8000 पिक्सल पे सेट करता हूँ तो ये फाइल बिल्कुल ही ख़राब हो गई। आप इसके एज चेक कर लें, और इसको मैंने रिमूव किया और ये दूसरी फाइल है, और इसके एज चेक करें, ये बिल्कुल स्मूथ है। इसलिए हम जो SVG file है उसको प्रेफर करते हैं एज आ इमेज फाइल, ताकि जो हमारा रिजल्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतर हो, परफॉर्मेंस भी एफिशिएंट हो और रिजल्ट भी बेहतर हो। ये था हमारा SVG as a image file. इंशाल्लाह हम फ्यूचर में किसी एक सीरीज़ में बनाऊंगा जिसमें हम SVG को एज अ टैग यूज़ करेंगे और उसमें फिर हम देखेंगे कि हम इसको मैनुअली इस तरह की इमेज को कैसे बना सकते हैं। अभी हम नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे iFrame के टैग से। मैं यहाँ पे नीचे आ जाऊँगा और यहाँ पर बेसिकली एक HR tag introduce करवा दूंगा। HR tag मैं इंट्रोड्यूस करवाता हूँ सिर्फ ये हॉरिजॉन्टल लाइन लाने के लिए, ताकि एक डिवाइडर आ जाए और हमारे लिए चीज़ों को मैनेज करना आसान हो।
यहाँ पर मैं iFrame का टैग इंट्रोड्यूस करवाऊंगा और जैसे ही मैंने एंटर किया आप देख सकते हैं इसने मुझे सोर्स का एट्रीब्यूट दे दिया है और फ्रेम बॉर्डर का एट्रीब्यूट दे दिया है। मैं अभी फ्रेम बॉर्डर के एट्रीब्यूट को रिमूव कर दूंगा और यहाँ पे सोर्स का एट्रीब्यूट, iFrame का टैग जो हम यूज़ करते हैं इसका मेन मकसद होता है कि आपके पास कोई एक वेबसाइट है जो कहीं पे होस्ट है, जैसे कि Zaions.com ये एक ऑनलाइन वेबसाइट है। आप चाहते हैं कि ये वेबसाइट जैसे यहाँ पे शो हो रही है एज it is आपके इस पेज में शो हो, तो आपके पास उसका तरीका है iFrame. आप iFrame का टैग लगाएंगे और सोर्स में उस वेबसाइट का URL paste कर देंगे, सेव करेंगे, यहाँ पे वो website as it is load हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो Zaions.com है वो एज it is यहाँ पे लोड हो गई है। मैं अभी के लिए इसको रिमूव करूँगा और यहाँ पे इसको सिर्फ रिफ्रेश करूँगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एक बॉर्डर आ रहा है, जो हमारे पास पहला जो है था जिसको मैंने रिमूव कर दिया इस फ्रेम बॉर्डर 0 को, इसको मैं लगा के यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बॉर्डर है। अभी मैं रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो बॉर्डर गायब हो गया। ये एट्रीब्यूट जो है फ्रेम बॉर्डर 0, ये उस बॉर्डर को कंट्रोल कर रहा होता है। तो हम इसे 0 सेट कर दिया करें, बाय डिफॉल्ट ये 0 हम सेट कर देते हैं ताकि यूज़र को पता ना चले कि ये एक iFrame है। यहाँ पर मैं उसका URL Zaions.com का वापस लगाऊंगा, सेव करूंगा, रिफ्रेश करूंगा और अब की बार आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वेबसाइट लोड हो रही है और ये ऐसे लग रहा है कि जैसे ये इस पेज का ही एक एलिमेंट है, पेज का हिस्सा है। मैं इसकी विड्थ को 100% सेट कर दूंगा और इसकी हाइट को 500 पिक्सल सेट कर दूंगा। विड्थ को सेट करने के लिए हमारे पास एट्रीब्यूट है विड्थ, हम उसे 100% सेट कर देंगे। मैं अगर सिर्फ 100 लिखूंगा तो 100 मतलब है 100 पिक्सल। आपने 100% यहाँ पे मैं पिक्सल लगा के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे पहले सिर्फ 100 लगाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो 100 का मतलब था, और मैं यहाँ पे बॉर्डर फ्रेम को रिमूव कर देता हूँ या यहाँ पर इसको 1 कर देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि 100 सिंपल जो मैंने 100 लिखा है उसका और 100 पिक्सल का दोनों का जो मतलब है वो सेम है। ओके, मुझे 100% चाहिए। 100% का मतलब कि जितनी विड्थ आपके पास अवेलेबल है वो सारी विड्थ टेक कर लो, सारी विड्थ आपकी है। मैं 100% यहाँ पे एंटर करके रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये फुल जो पेज की विड्थ है उसको ले रहा है। अब मुझे इसकी हाइट को ज़्यादा करना है। ये अब एक यूज़ केस है जहाँ पे हाइट के एट्रीब्यूट को सेट करना एक वैलिड यूज़ केस है, ताकि आपका iFrame उतनी हाइट ले जितनी आप चाहते हैं। मैं यहाँ पर हाइट को ऐड करके कह दूंगा 600, और जैसे कि अभी स्टडी किया इसका मतलब है कि 600 पिक्सल। सेव करूंगा, रिफ्रेश करूंगा और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे Zaions की वेबसाइट प्रॉपरली लोड हो गई है और हमने <laughs> मुबारक हो, हमने एक अच्छी वेबसाइट को 2 मिनट के अंदर डेवलप कर लिया। डेवलप नहीं किया, स्टील कर लिया एक किस्म का।
नेक्स्ट हम कंटिन्यू करते हैं। इसे मैं बॉर्डर को ज़ीरो कर दूंगा क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये बॉर्डर यहाँ पे शो हो रहा है। मैं रिफ्रेश करूँगा तो आप देखेंगे कि ये पेज का ही एलिमेंट लगेगा। रिफ्रेश किया और यहाँ पर अब ये जब लोड होगा, यहाँ पे बेसिकली लोड हो रहा है, तो ये एक पेज का एलिमेंट ही लग रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट अब हम कंटिन्यू करेंगे, इसके बाकी एट्रीब्यूट्स को देखेंगे। हमारे पास एक इसका जो एट्रीब्यूट है वो है अलाउ फुल स्क्रीन। बेसिकली ये एक इम्पोर्टेंट एट्रीब्यूट है जो कि अगर इस iFrame में जो वेबसाइट लोड हुई है उसमें अगर फुल स्क्रीन करने का ऑप्शन हो, कोई एक एक्शन बटन हो जिस पे क्लिक करके फुल स्क्रीन पे जाया जा सकता है, तो वो तब तक अनेबल नहीं होगा जब तक ये मैं इस iFrame में जिसमें उस वेबसाइट का URL दिया है उस पर ये अलाउ फुल स्क्रीन का एट्रीब्यूट ऐड नहीं करूँगा। क्योंकि Zaions की वेबसाइट में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, तो मैं YouTube से इसकी हेल्प लूँगा, क्योंकि आपको पता है कि YouTube की जो वीडियोस होती हैं उसमें हमारे पास एक बटन होता है जिस पे क्लिक करके हम वीडियो को फुल स्क्रीन पर लेके जा सकते हैं। यहाँ पर मैं एक इस वीडियो को ओपन कर लूँगा, किसी एक रैंडम वीडियो को ओपन कर लूँगा और मैं इस बटन की बात कर रहा हूँ। मैं इस पर अगर क्लिक करूँगा तो ये फुल स्क्रीन हो जाता है। मैं इस चीज़ को यहाँ से कॉपी करूँगा और यहाँ पर आके इसमें इस URL को पेस्ट कर दूंगा, सेव करूँगा, रिफ्रेश करूँगा। हाँ, बेसिकली YouTube की ये पॉलिसी है कि आप उसके जो URL है उसको डायरेक्टली ऐसे क्लोन नहीं कर सकते। बेसिकली आप उसका ये आप कंट्रोल कर सकते हैं। मैंने ये Zaions की वेबसाइट के लिए इसे कंट्रोल नहीं किया हुआ, YouTube ने इस चीज़ को कंट्रोल किया हुआ है कि आप उसके URL को डायरेक्ट कॉपी करके iFrame में नहीं लगा सकते। उसके लिए आपके पास ऑप्शन है कि आप यहाँ पे शेयर पे क्लिक करें और एम्बेड पे क्लिक करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो URL है ये चेंज है, ये स्लैश एम्बेड और स्लैश फिर ये जो इस वीडियो की ID है वो है। तो आप यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करें और यहाँ पर आके मैं इस पूरे को यहाँ पे कमेंट कर दूंगा और यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूंगा। मैं सेव करूँगा और ऑप्शन प्लस Z की की दबाऊंगा ताकि ये जो हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल है वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसने विड्थ का एट्रीब्यूट सेट किया है, हाइट का एट्रीब्यूट सेट किया है, सोर्स का एट्रीब्यूट सेट किया और यहाँ पे इसका URL दे दिया है जिसको कि YouTube allow करता है एम्बेड करने के लिए। टाइटल का एट्रीब्यूट ये सिंपल, ये हर एक HTML के एलिमेंट पे अवेलेबल होता है। मैं आपको इसको अभी H1 tag पे, यहाँ पर H3 tag पे यूज़ करके दिखाऊंगा कि ये क्या करता है। बॉर्डर, फ्रेम बॉर्डर को हमने देख लिया। ये जो अलाउ का एट्रीब्यूट है ये ज़रा एडवांस, ये एडवांस HTML का कॉन्सेप्ट है, इसको मैं अभी के लिए यहाँ से रिमूव कर दूंगा। और अलाउ फुल स्क्रीन, इसको मैं अभी के लिए यहाँ से रिमूव करूँगा और फिर री ऐड करके दिखाऊंगा कि इसने क्या चेंज किया। मैं सेव करूँगा और यहाँ पे आके रिफ्रेश करूँगा इस पेज में। अब आप देखेंगे कि ये वीडियो यहाँ पे एम्बेड हो चुकी है। मैं इस वीडियो को प्ले करूँगा यहाँ पे, क्योंकि YouTube की वीडियो में ये बटन होता है जिस पे क्लिक करके मैं यहाँ पे दिखा सकता हूँ।
कि इस पे जब हम क्लिक करते हैं तो ये फुल स्क्रीन पे जाता है। यहाँ पे ये बटन डिसेबल है। क्यों डिसेबल है? क्योंकि यहाँ पे मैंने इस ऑप्शन को पास नहीं था किया। मैं इसको पास करूँगा, सेव करूँगा, रिफ्रेश करूँगा, यहाँ पे प्ले करूँगा तो ये बटन अनेबल हो गया। तो अगर आप चाहते हैं कि आप कोई ऐसी वेबसाइट को iFrame कर रहे हैं जिसमें इस तरह का बटन है जो कि फुल स्क्रीन पर लेके जा सकता है, तो उस बटन की फंक्शनैलिटी को काम करने के लिए iFrame के टैग पे आपको ये एट्रीब्यूट लगाना पड़ेगा। अभी के लिए हम सिर्फ iFrame के टैग में यही एट्रीब्यूट स्टडी करेंगे। मेन जो आपके पास एट्रीब्यूट है वो सिर्फ ये सोर्स का एट्रीब्यूट है। सोर्स का एट्रीब्यूट और फिर विड्थ का एट्रीब्यूट और हाइट का एट्रीब्यूट, इन तीन एट्रीब्यूट को यूज़ करते हुए आप जिस वेबसाइट में एम्बेड का ऑप्शन अनेबल होता है उसको अपनी वेबसाइट में एम्बेड कर सकते हैं। मैं लास्टली आपको ये सिर्फ टाइटल का एट्रीब्यूट यहाँ पे यूज़ करके दिखाऊंगा कि ये टाइटल का एट्रीब्यूट क्या जो इफेक्ट है वो रखता है। मैं यहाँ पर आके ये वाली हेडिंग है SVG and iFrame जो H3 में है, अगर इस पर होवर करता हूँ, इस पर कर्सर को ला के छोड़ देता हूँ तो आप देख रहे हैं कि अभी यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा। लेकिन कुछ यूज़ केसेस होंगे जहाँ पे आप चाहेंगे, जहाँ पे आपने देखा होगा कि अगर मैं यहाँ पर किसी एक एलिमेंट पे अगर ये लगा हो, जहाँ पे मैं आपको दिखा सकूँ, बेसिकली अभी ये यहाँ पे मुझे कोई एक एलिमेंट नहीं मिल रहा जिस पे कि ये चीज़ यहाँ पे लगी हो। ओके, यहाँ पे नहीं लगा हुआ, और यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको लगा के दिखा देता हूँ। बेसिकली एक टूल टिप होती है, जब हम होवर करते हैं तो ऊपर एक ब्लैक बॉक्स में जो ऑटोमेटिक बॉक्स होता है उसमें एक टूल टिप शो होती है। उस टूल टिप को हम इस टाइटल के एट्रीब्यूट से कंट्रोल कर सकते हैं। हम यहाँ पे टाइटल का एट्रीब्यूट दूंगा और जो भी मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ, मेनली जो कंटेंट होता है हम उसी को इसमें लिख देते हैं। ये बेसिकली जो एक्सेसिबिलिटी पॉइंट है, जो स्क्रीन रीडर है, वो इसको रीड करते हैं। यहाँ पे पेस्ट करूँगा, सेव करके रिफ्रेश करूँगा। अब की बार जब मैं इस पर होवर करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये मेरे पास ये टूल टिप आ रही है, ये पहले नहीं थी आ रही। तो ये जो टूल टिप है इसको हम इस टाइटल के एट्रीब्यूट से कंट्रोल कर सकते हैं। ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो में हमने SVG को as a image file study किया और iFrame के टैग को स्टडी किया। लास्ट वीडियो में जो हमारी फर्स्ट पार्ट था इस वीडियो का, जिसमें हमने वीडियो टैग और ऑडियो टैग को स्टडी किया था, उसमें मैंने आपको कहा था कि मैं आपको बताऊंगा कि हम YouTube की वीडियो को कैसे एम्बेड कर सकते हैं। वो भी हमने इस वीडियो में कवर कर लिया कि हम YouTube पे जो iFrame embedded option होता है, शेयर के बटन पे क्लिक करके जो iFrame का एम्बेड ऑप्शन होता है उसके थ्रू YouTube की वीडियो को अपने पेज पे एम्बेड कर सकते हैं। वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह की और बहुत सी वीडियोस आने वाली हैं। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।
Don't forget to like this video and also subscribe to my channel.